जय हिंद दोस्तों, मैं Ransh Agarwal, Bihar police forest. दोस्तों, बहुत बिजी होने की वजह से मेरा दो दिन वीडियो नहीं डाला गया, उसके लिए सॉरी। आज का मेरा सेट नंबर तेरह होगा, तो चलिए शुरू करते हैं। विश्व में सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो विश्व का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है। एच एल लंबा हीराकुंड, ये भारत का ही नहीं विश्व का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है। ये उड़ीसा के महानदी पर स्थित है। अगर इसकी हम लंबाई का बात करें तो <coughs> ये अड़तालीस सौ मीटर लंबा है, अड़तालीस सौ मीटर लंबा है। ठीक है, अच्छा क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? नेक्स्ट ऑप्शन है टिहरी बांध। टिहरी बांध ये आपका उत्तराखंड में भागीरथी नदी पर स्थित है। ठीक है, यह भारत का सबसे ऊंचा बांध है। इस बांध की ऊंचाई 260 मीटर है। ठीक है, भाखड़ा नांगल बांध यह पंजाब में स्थित है। ये भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध है। ठीक है, तथा सतलज नदी पर स्थित है। कौन नदी पे? सतलज नदी पे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में वर्णित संपत्ति का अधिकार अधिकार है। तो भारतीय संविधान में वर्णित संपत्ति का अधिकार एक कानूनी अधिकार है। कौन अधिकार है? एक कानूनी अधिकार है। ठीक है, भारतीय संविधान संशोधन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत जो संपत्ति का अधिकार, जो एक मूल अधिकार था, उसको हटाकर एक कानूनी अधिकार बना दिया गया और इसको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 300 के ए में रख दिया गया। किस में रख दिया गया? 300 का ए में रख दिया गया। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? समझ में आ गया ना? इस समय मौलिक अधिकार जो है वो हमारा छः गो है। पहले कितना था? सात गो, जिसमें संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? समझ में आ गया ना? अच्छा, इस समय अगर हम मौलिक अधिकार का बात करें तो मौलिक अधिकार छः है। भारतीय संविधान के भाग तीन में मौलिक अधिकार के बारे में बताया गया है। मौलिक अधिकार आपका टोटल चौबीस है, बारह से लेकर पैंतीस तक। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन कहाँ दिए थे? तो महात्मा बुद्ध अपना पहला प्रवचन अपना पहला प्रवचन सारनाथ में दिए थे। कहाँ दिए थे? सारनाथ में दिए थे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? जिसको धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। जिसको क्या कहा जाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए, और ये भी क्वेश्चन पूछता है, सबसे अधिक प्रवचन कहाँ दिए थे? तो श्रावस्ती में दिए थे। कहाँ दिए थे? श्रावस्ती में। बोध गया में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। ठीक है, निरंजना नदी, फाल्गु नदी के तट पे, पीपल के वृक्ष के नीचे। ठीक है, अच्छा, इनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था, लुम्बिनी नेपाल में, और मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व कुशीनगर, जो उत्तर प्रदेश का एक जिला है, वहाँ पे हुआ था। ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ये आपका जो सांची है ये मध्य प्रदेश में है, बनारस तो आपका उत्तर प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय की न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? तो उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के तहत आती है। अगर ये क्वेश्चन अगर हम ये सही कर दिए रहते ना तो आज हम दरोगा रहते। ठीक है, अभी हम जो चला रहे हैं सेट फॉरेस्ट दरोगा वाला हम सेट चला रहे हैं। ठीक है, प्रीवियस ईयर का जो जिसका एग्जाम बीस तारीख को हुआ था। ठीक है, बीस तारीख 2020 में, बीस दिसंबर 2020 को हुआ था। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में है। और ये न्यायिक पुनर्विलोकन अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसका मतलब होता है जो कोई निर्णय लिया गया है ना तो उसका राष्ट्रपति समीक्षा कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, बिहार की किस भाषा को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो बिहार की जो मैथिली भाषा है ना उसको संविधान में दर्जा दिया गया है। किस भाषा को? मैथिली भाषा को। ये भाषा का वो जिक्र भारतीय संविधान के भाग, भारतीय संविधान के भाग आठ में बाईस भाषाओं का जिक्र किया गया है। बाईस भाषाओं का जिक्र किया गया है, जिसमें एक मैथिली भी है। ये मैथिली जो है इसको भारतीय संविधान के बावनवां संविधान संशोधन 2003 के तहत जोड़ा गया। ठीक है, आठवीं अनुसूची में जोड़ा गया। उस समय चार गो भाषा को जोड़ा गया था, मैथिली, संथाली, बोडो और डोगरी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। क्या होता है? वाट होता है। शक्ति बराबर क्या होता है? कार्य बटे समय, डब्ल्यू बाई टी, यानी कार्य करने की दर को क्या कहते हैं? शक्ति कहते हैं। ठीक है, और कार्य करने की क्षमता क्या कहते हैं? ऊर्जा कहते हैं। दोनों में अंतर समझ लीजिएगा। क्लियर हो रहा है ना?
अच्छा, कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है। अच्छा, सीजीएस मात्रक अर्ग होता है, एक जूल में दस के पावर सात अर्ग होता है, ठीक है। नेक्स्ट है मेरा फैराड, विद्युत धारिता का एसआई मात्रक होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, बांध में संग्रहित ऊर्जा क्या होती है? तो बांध में संग्रहित ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा होती है। कौन सी ऊर्जा होती है? स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, ये जो होता है ना, तो स्थितिज ऊर्जा किसी वस्तु की स्थिति के कारण उसमें जो ऊर्जा होती है उसको स्थितिज ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। जैसे गोल घर पे रखा हुआ पत्थर, ये सब स्थितिज ऊर्जा का एग्जाम्पल है। तना हुआ गुडेल स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। समझ में आ रहा है ना। बांध में संग्रहित पानी स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। स्थितिज ऊर्जा को पी द्वारा इंडिकेट करते हैं। पी बराबर होता है एम जी एच। क्या होता है? M G H. Clear हुआ कि नहीं हुआ? रासायनिक सेल जो वाले, जो बैटरी में जो रासायनिक सेल जो होता है, रासायनिक सेल वाले ऊर्जा, वो भी स्थितिज ऊर्जा का आपका एग्जाम्पल है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा है चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक। तो ये भी क्वेश्चन था, ठीक है, यही क्वेश्चन तो गलती कर दिए जे आज हम Bihar Police फॉरेस्ट रह गए, नहीं तो आज हम Bihar Police दरोगा रहते हैं। चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक, चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक टेस्ला होता है। क्या होता है? टेस्ला होता है, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र का सीजीएस मात्रक गॉस होता है। सीजीएस मात्रक क्या होता है? गॉस होता है। एसआई मात्रक टेस्ला होता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एसआई मात्रक टेस्ला, सीजीएस मात्रक गॉस। एक टेस्ला में, एक टेस्ला में दस के पावर चार गॉस होते हैं। एक टेस्ला में दस के पावर चार गॉस होते हैं, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है। चुंबकीय फ्लक्स का, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर होता है, यानी बी एफ। फ्लक्स का एसआई मात्रक वेबर, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स का सीजीएस मात्रक मैक्सवेल होता है। क्या होता है? मैक्सवेल होता है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एक वेबर बराबर, एक वेबर बराबर दस के पावर आठ मैक्सवेल होता है। एक वेबर बराबर कितना होता है? दस के पावर आठ मैक्सवेल। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। नारायण चाहेंगे तो जरूर दरोगा बन जाएंगे, ठाकुर जी चाहेंगे तो, लेकिन लिखा था Bihar Police फॉरेस्ट ही, तो उसी में रह गए। मेहनत जारी है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, अगर ये मेरा सेट अच्छा लगे ना तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बहुत मेहनत लगता है दोस्तों, टाइप करते हैं हम। अब समझते हैं ये कोई डिपार्टमेंटल आदमी उस पर से वर्दी वाला जॉब में कितना दिक्कत होता है, फिर भी आप सबका हम वीडियो बनाते रहते हैं, तो आप सबका भी कुछ दायित्व तो बनता है। चलिए नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, C H three C O N H two उदाहरण है, तो एन एच टू अमाइड होता है। क्या होता है? अमाइड। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
अच्छा, अम्ल का जो कि, अ, क्या बोलते हैं फंक्शनल ग्रुप होता है सी डबल ओ एच होता है। क्या होता है? C double O H. Ketone का सी डबल बॉन्ड ओ होता है, याद रखिएगा। अमीन का एन एच टू होता है। क्या होता है? अमीन का, अमीन का एन एच टू होता है। क्या होता है? अमीन का एन एच टू होता है, ठीक है। अच्छा, अमाइड का, अमाइड का C double bond O N H two होता है, ठीक है, ये याद रखिए, C double bond O N H two होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूखी बर्फ उदाहरण है, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को सूखी बर्फ कहा जाता है, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? सी ओ टू जमा हुआ पानी H two O, methane C H four, nitrogen N two. Clear हुआ कि नहीं हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक अभी ना बताया, ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक जूल होता है। ऊर्जा का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? जूल होता है। एक जूल बराबर दस के पावर सात अर्ग होता है। एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? दस के पावर सात अर्ग होते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? एक जूल में कितना अर्ग होता है? दस के पावर सात अर्ग होता है। समझ में आ गया ना? अच्छा, अ, कार्य का भी ऐसा ही मात्रक जूल होता है। कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। कार्य बराबर बल गुना विस्थापन होता है। वाट शक्ति का ऐसा ही मात्रक होता है। न्यूटन बल का ऐसा ही मात्रक होता है। कैलोरी ए, ऊष्मा का सीजीएस यूनिट होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा ये क्वेश्चन है, प्राकृतिक चयन का सिद्धांत डैश के द्वारा दिया गया था। तो प्राकृतिक चयन का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन के द्वारा दिया गया। नेचुरल सिलेक्शन चार्ल्स डार्विन कौन दिए थे? चार्ल्स डार्विन दिए थे। समझ में आ रहा है ना? नेचुरल सिलेक्शन कौन दिए थे? चार्ल्स डार्विन दिए थे। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ये एक पुस्तक लिखे थे the origin of species, the origin of species. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, डैश एक डैश एवं डैश प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है। तो ग्रीन हाउस का मतलब होता है जो पृथ्वी के टेम्परेचर को बढ़ा दे, ठीक है, मतलब पृथ्वी द्वारा अवशोषित प्रकाश को अपने से होकर गुजरने नहीं देता है और परावर्तित करके पृथ्वी की ओर भेज देता है। ये ग्रीन हाउस प्रभाव कहलाता है। एक, एक कंबल की तरह काम करता है। प्रमुख ग्रीन हाउस गैस का बात करते हैं जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, नाइ-, अ, नाइट्रस ऑक्साइड, ओजोन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये प्रमुख गैस है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन क्या हो जाएगा? प्रमुख ग्रीन हाउस गैस हो जाएगा, सी ओ टू और मीथेन। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन है, ग्रेगर जॉन मेंडल ने किस पर कार्य के लिए अनुवांशिकी के नियम दिए? तो मटर पे काम किए थे। किस पे? मटर पे काम किए थे, क्योंकि, क्योंकि क्योंकि इसमें सात जोड़ी, इसमें सात जोड़ी विपरीत लक्षण वाले गुण पाए जाते थे, ठीक है। इसमें विपरीत लक्षण वाले गुण पाए, जैसे लंबा, नाटा, हरा, पीला, ये सब इसमें गुण पाए जाते थे, ठीक है। इसलिए इसने मटर के, मटर को चुना था, जिसको गार्डन पी बोलते हैं। कौन पी बोलते हैं? Garden pea. Okay, thank you. अगर हमारा प्रयास अच्छा लगे ना तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दीजिएगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।